Welcome guys, स्वागत है आपका देश के सबसे बड़े एजुकेशन प्लेटफॉर्म Unacademy पे। दोस्तों, कल की कक्षा में हमने Article उन्नीस, बेसिकली Article 17, Article 18, Article 19 और Article 20, इन चारों आर्टिकलों के ऊपर विशद चर्चा की है, सभी अनुच्छेदों के ऊपर सूक्ष्म चर्चा की है और ये चारों आर्टिकल हमारी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। आज की कक्षा में हम आगे के आर्टिकल्स के बारे में डिस्कस करेंगे, विशेषकर Article 21 और Article 22, जिसको हमारी परीक्षा की दृष्टि से न केवल पीटी बल्कि जो Article 21 है इससे डायरेक्टली में डायरेक्टली मेंस में भी आपके क्वेश्चन बनेंगे। ठीक है, यूपीपीसीएस 2019 का जो देखा होगा किसी ने, यूपीपीसीएस के एग्जाम की बात कर रही हूँ दोस्तों, तो वहां पे आप देखेंगे कि Article 21 से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया था पेपर सेकंड में, और यूपीएससी में भी यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो अधिकारों की सीरीज हमारी चल रही है और जिसको भी, जिसने भी पुरानी सीरीज नहीं देखी है, पिछली जो तीन चार कक्षाएं अधिकारों के ऊपर हुई है वो जाके देख सकते हैं वहां से। आगे बढ़ने से पहले Unacademy के बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। जैसा कि आप सब जानते हैं, आज Unacademy देश भर में UPSC CSE के क्षेत्र में सबसे बड़ा लर्निंग प्लेटफॉर्म बन चुका है। यदि आप Unacademy का Subscription लेते हैं तो आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलेंगे? आपको मिलेंगी डेली लाइव क्लासेस, जिसमें आप अपने एडुकेटर के साथ चैट कर सकते हैं, डिस्कशन कर सकते हैं, अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं और आंसर पोल की सुविधा भी आपको मिलती है। इसके अलावा स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज डिजाइन किए हैं, यानी कि पीटी और मेंस के syllabus के हिसाब से Unacademy ने अपने पूरे कोर्स को स्ट्रक्चर किया है। दोस्तों, यहाँ आपको लाइव टेस्ट आपको यहाँ लाइव टेस्ट एंड क्विजेस की सुविधा भी मिलेगी, जिसके माध्यम से आप अपनी क्षमता, अपनी कमियों को परख सकते हैं और अपनी तैयारी में सुधार कर सकते हैं। दोस्तों, Unacademy कॉम्बैट का आयोजन होने जा रहा है 28 फरवरी को, बढ़ चढ़ के भागीदारी करें, एनरोल करें। और दोस्तों, एनरोल करते समय मेरे रेफरल कोड, मेरे रेफरल कोड LALITAYT, LALITAYT code का यूज करें। इसके अलावा दोस्तों, आपको Unacademy पे अनलिमिटेड एक्सेस मिलता है, यानी कि यदि आपने एक बार Unacademy का Subscription ले लिया तो आप मेरे साथ Unacademy पे आ, हर एडुकेटर को सुन सकते हैं, लाइव सुन सकते हैं, रिकॉर्डेड वीडियो देख सकते हैं। यानी एक बार फीस जमा करा दी तो फिर आपको पूरा एक्सेस मिल जाता है, अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है। ठीक है, तो जब भी आप प्लस Subscription या आइकॉनिक Subscription लें दोस्तों, तो LALITAYT कोड का यूज करें। इसके अलावा दोस्तों, Unacademy पे आपको देश के सबसे बड़े एडुकेटर पढ़ाते हैं। Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करें दोस्तों। जो एंड्रॉयड यूजर हैं वो गूगल प्ले से जाके डाउनलोड कर सकते हैं और जो एप्पल यूजर हैं वो एप्पल ऐप से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy लर्निंग ऐप पे जो स्पेशल क्लासेस होती हैं दोस्तों, वो बिल्कुल बिल्कुल फ्री होती हैं। आपको बस Unacademy लर्निंग ऐप अपने फ़ोन में डाउनलोड करना होता है, आप वो क्लासेस देख सकते हैं। इन क्लासेस पे डेली शाम को पाँच बजे मैं पॉलिटी एनसीईआरटीज लेके आई हूँ आप लोगों के लिए, जिससे आपका जो आधार है वो मजबूत होगा, आपकी अवधारणात्मक समझ बेहतर होगी। और यकीन मानिए, यदि आप मेरे साथ उन पॉलिटी क्लासेस को करते हैं तो आप न केवल पॉलिटी वाले सेक्शन में, इसके अलावा आप ऐसे में बहुत अच्छा कर पाएंगे, आप एथिक्स में बहुत अच्छा कर पाएंगे और ओवरऑल जो आपकी अवधारणात्मक समझ है वो बेहतर बनेगी। तो दोस्तों, स्पेशल क्लास आप मेरे साथ करें शाम के पाँच बजे daily, Unacademy learning app download करें और मुझे मेरे Profile Link पे जाके सर्च करें। दोस्तों, मैं ललिता, मुझे UPSC के साथ ही एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर सात वर्ष तक पढ़ाने का अनुभव है। जहां तक सिविल सेवाओं के क्षेत्र में मेरे अनुभव की बात की जाए तो मुझे UPSC के साथ ही अलग अलग स्टेट सिविल सर्विसेज के बारह मेंस देने का अनुभव है। मुझे इंटरव्यू का भी अनुभव है। मैंने अपना एमए पॉलिटिकल साइंस और इंटरनेशनल रिलेशंस में किया है और मैंने अपना यूजीसी नेट भी पॉलिटिकल साइंस और इंटरनेशनल रिलेशंस में ही किया है। और दोस्तों, जहाँ तक बात की जाए सिविल सेवाओं के क्षेत्र के वैकल्पिक विषय की, जो मेन्स में ऑप्शनल होता है, वो मेरा इतिहास रहा है। ठीक है दोस्तों, आप मुझे मेरे Telegram channel Unacademy underscore Lalita underscore Kumari पे जाके फॉलो करें। आपके कोई भी डाउट है, क्वेश्चंस हैं या कोई सुझाव है, प्लीज आप दें वहां पे। <clears throat> इसके अलावा मेरी जो क्लासेस हैं उनकी पीडीएफ वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। और मेरा profile link Lalita Dahiya Unacademy learning app पे LALITA DAHIYA पे जाके मुझे सर्च करें और स्पेशल क्लासेस देखें शाम के पाँच बजे। इसके अलावा कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से पूरे syllabus को डिजाइन किया गया है दोस्तों, जिसमें आप polity, governance and IR, geography, science and tech, NCERT summary, history, optional courses, environment and ecology, art and culture, current affair, Indian economy, practice and strategy, answer writing courses, यानी एक कंप्लीट पैकेज जो UPSC preparation का होना चाहिए वो आपको Unacademy पे मिलता है। इसके अलावा दोस्तों, आप दो तरीके से Unacademy का Subscription ले सकते हैं। सबसे पहले हम प्लस Subscription की बात करते हैं, जो कि छह महीने से तीन साल तक का होता है। ठीक है, लेकिन मैं बोलूंगी कि कम से कम एक साल का Subscription तो लें, और जो बिल्कुल नए सिरे से तैयारी करना चाहते हैं बारहवीं के बाद ग्रेजुएशन के दौरान, वो कम से कम दो या तीन साल का Subscription लें दोस्तों। उदाहरण के तौर पे यदि आप तीन साल का Subscription लेते हैं तो तीन साल की फीस है आपकी नब्बे हजार, लेकिन यदि आप LALITAYT कोड का यूज करेंगे, LALITAYT, तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और ये आपकी जो नब्बे हजार जो तीन साल की फीस थी ये इक्यासी हजार हो जाएगी, मात्र आपको एटी वन थाउजेंड पे करना होगा। तो दोस्तों LALITAYT कोड का यूज करें। इसके अलावा दोस्तों आप आइकॉनिक Subscription एक साल से लेके तीन साल तक का ले सकते हैं। आइकॉनिक Subscription के बेनिफिट क्या होंगे, इसमें आप एडुकेटर जो है ना स्टडी प्लान करता है और आपके क्वेश्चन आंसर राइटिंग होती है, ठीक है। आपकी पूरी strategy में एक मार्गदर्शन आपके साथ रहता है आपकी पूरी जर्नी में। तो दोस्तों यदि आप मेरे मार्गदर्शन में प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आइकॉनिक Subscription लें और LALITAYT कोड का टेन यूज करेंगे तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। तीन साल की आपकी फीस है आइकॉनिक की एक लाख तिरपन हजार सात सौ पचास, लेकिन यदि आप LALITAYT कोड का यूज करेंगे तो आपको एक लाख अड़तीस हजार के आसपास ही पे करना होगा। तो दोस्तों LALITAYT कोड का यूज करें। इसके अलावा Unacademy कॉम्बैट का आयोजन होने जा रहा है दोस्तों। <clears throat> जैसा कि मैंने बताया अट्ठाईस फरवरी को साठ मिनट में साठ क्वेश्चन करने होंगे। जो टेन विनर्स होंगे उनको एक महीने का जो प्लस जीएस Subscription है वो फ्री मिलेगा। इसके अलावा आपको अपनी कमियों का पता लगेगा, आपके अंदर एक प्रतियोगी भावना जा, जागृत होगी जो कि इस एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है। तो आप बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करें दोस्तों, एनरोल कराएं और एनरोल कराने से पहले भी LALITAYT कोड का यूज़ करें। इसके अलावा मैं बता चुकी हूँ एक से दस रैंक को। इसके अलावा दोस्तों Unacademy पे बहुत सारे बैचेस लॉन्च हो, हो चुके हैं बारह फरवरी से, जिसमें complete one year batch, complete one year GS batch, complete two year GS batch. इसके अलावा NCERT batches for UPSC CSE prelims. Unacademy आपके लिए ऑप्शनल के साथ आइकॉनिक जीएस और ऑप्शनल के साथ प्लस जीएस दोनों तरीके के आ, सुविधाएं लेके आया है, जिसमें आप एक साल से लेके तीन साल तक का Subscription ले सकते हैं दोस्तों, जहां पे Unacademy ने भी काफी आपको ऑफर दिया है और आप इस Subscription पे ईएमआई के माध्यम से भी पे कर सकते हैं, यानी कि आप पर मंथ यदि तीन साल का लेते हैं और तीन हजार के आसपास आप ईएमआई पे कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे भी आप LALITAYT कोड का यूज करेंगे तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। और मैं आप लोगों को बता दूं कि ये डिस्काउंट मात्र फरवरी महीने के लिए है, मार्च में फीस बढ़ने वाली है, तो जिन लोगों को भी Subscription लेना है वो शीघ्र लें, LALITAYT कोड का यूज करें। अब देखो दोस्तों, हमने जो अपनी पिछली कक्षा थी उसमें Article सत्रह, Article अठारह, Article उन्नीस और Article बीस बहुत ही बेहतर तरीके से पढ़ा, परीक्षा उपयोगी दृष्टिकोण से पढ़ा, कहाँ से क्वेश्चन बनता है, कैसा क्वेश्चन आता है, वो सारी चीजें भी मैंने आप लोगों से डिस्कस की। आज का जो Article है, आज जो हम पढ़ेंगे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट Article है। बेसिकली हम आज विशद चर्चा करेंगे Article इक्कीस पे और Article बाईस पे, ठीक है। तो एक एक करके हम पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता।
जो Article 21 है उसकी बेसिकली हेडिंग ही है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। यानी सरल भाषा में मैं आप लोगों को समझाऊं कि जीवन का अधिकार, ठीक है, प्राण जीवन का अधिकार, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे Article 21 में घोषणा की गई है कि किसी व्यक्ति को उसके प्राण या दैहिक जो स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। यानी कि यदि किसी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया द्वारा किसी अपराध में सजा मिली है तो ही उसे मृत्युदंड की सजा मिली है तो ही उसे उसकी दैहिक स्वतंत्रता से वंचित किया जा सकता है, अन्यथा उसको किसी भी आधार पे उसकी दैहिक स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता, उसके प्राणों से वंचित नहीं किया जा सकता, ठीक है। ये बेसिकली लिखा है Article 21 में। और समय समय पे दोस्तों Article 21 का विस्तार होता गया। जो हम Article 21 पढ़ते हैं इसका धीरे धीरे विस्तार होता गया और ये जो जीवन के अधिकार की बात है ना, इसकी गुणवत्ता बढ़ती गई कि भाई जीवन का अधिकार तो दे दिया Article 21 में, अब इस जीवन के अधिकार को हम विस्तृत कैसे करें, ब्रॉड कैसे करें। तो सबसे पहले तो इसकी सूक्ष्म शुरुआत होती है, गोपालनवाद आता है, बेसिकली गोपालनवाद आया 1950 में। जब ये वाद न्यायालय पहुंचा, इस वाद में क्या बोला उच्च न्यायालय ने, अनुच्छेद 21 की सूक्ष्म व्याख्या की। क्या बोला गया कि अनुच्छेद 21 के तहत सिर्फ मनमानी कार्यकारी प्रक्रिया के विरुद्ध सुरक्षा उपलब्ध है, ना कि विधानमंडलीय प्रक्रिया के विरुद्ध। और एक टैग लाइन जोड़ दी गई कि राज्य प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार को कानूनी अधिकार पे, जो कानूनी आधार है, ठीक है, तो इतना आप लोगों को याद रखना है। अब इसका क्या मतलब था, अब ठीक है, इसका मतलब था कि बिना किसी विधि के व्यक्ति के जीवन का अंत नहीं किया जा सकता। भाई आप विधि के आधार पे ही व्यक्ति के जीवन का अंत कर सकते हो, बिना विधि के व्यक्ति के जीवन का अंत नहीं कर सकते। बेसिकली ये एक सूक्ष्म इसकी व्याख्या थी। बस बोला गया कि Article 21 इतना ही है। बेसिकली शुरुआती दौर में जब गोपालनवाद आया कि Article 21 इतना ही है कि आप बिना किसी विधि के व्यक्ति के प्राणों को नहीं छीन सकते, और Article 19 का और Article 21 का कोई आपस में कनेक्शन नहीं है, साफ बोल दिया गया, ठीक है। अब इसमें क्या होता है यहाँ पे, ठीक है, अब आगे क्या बोलते हैं कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता का मतलब सिर्फ एक व्यक्ति की शारीरिक एवं निजी स्वतंत्रता से है। ये बोल दिया गया कि भाई व्यक्तिगत स्वतंत्रता की जो आप बात कर रहे हो Article 21 के तहत संविधान के अनुसार, उसका मतलब एक व्यक्ति की शारीरिक और निजी स्वतंत्रता से है। लेकिन यहाँ पे बात खत्म नहीं हुई। Article 21 के विस्तार की जो दूसरी पहल हुई, जो बड़ी पहल माना जाता है, और आपको ये जो वाद मैं बता रही हूँ ना, बताने को तो Article 21 में लगभग सैकड़ों वाद आ चुके हैं, लेकिन आपको हर वाद ना तो याद रहेगा और ना ही आप लोगों को याद रखना है। आपको मोस्ट इंपोर्टेंट वाद याद रखने हैं, है ना, जहां आप, जिसको आप आंसर राइटिंग में भी यूज कर सके, ठीक है। तो आपको गोपालन वाद बिल्कुल ध्यान रखना है और गोपालन वाद ने किस तरीके से सूक्ष्म आधार पे Article 21 की व्यवस्था की कि केवल विधि के द्वारा ही प्राण छीने जा सकते हैं, इतनी सी बात है। और जी व्यक्तिगत स्वतंत्रता का मतलब सिर्फ एक व्यक्ति की शारीरिक और निजी स्वतंत्रता से है, ठीक है, ये बात बोल दी गई इसमें। अब मेनका गांधीवाद आया 1978 का, इसमें उच्चतम न्यायालय ने Article 21 के तहत जो गोपालन मामले में अपना फैसला दिया था उसको पलट दिया दोस्तों, ठीक है, उसको पलट दिया। और क्या कहा, बोला गया Article 21 के तहत सुरक्षा केवल मनमानी कार्यकारी क्रिया पर ही उपलब्ध नहीं, बल्कि इसमें विधानमंडलीय क्रिया के विरुद्ध भी उपलब्ध है। यानी कि कोई भी ऐसी विधि बना के जीवन नहीं छीना जा सकता जो युक्ति युक्त नहीं है, ठीक है। तो ये कार्यकारी के साथ ही विधानमंडलीय जो क्रिया है उसके विरुद्ध भी उपलब्ध है। व्यक्ति की प्राण स्वतंत्रता के कई अधिकारों के कई प्रकार हैं। इसमें प्राण यानी कि जो जीवन के अधिकार को शारीरिक बंधनों में नहीं बांधा गया, बल्कि इसमें मानवीय सम्मान और इससे जुड़े अन्य पहलुओं को भी रखा गया। सरल भाषा में समझाती हूँ, यानी कि केवल यही नहीं कहा गया कि भाई व्यक्ति को जीवन जीने का अधिकार है, इसमें एक टैगलाइन जोड़ दी गई कि जीवन जीने का अधिकार तो है, लेकिन गरिमा में पूर्ण सम्मान पूर्ण जीवन जीने का अधिकार है। यहाँ पे एक विस्तार कर दिया गया Article 21 में, ठीक है, कि केवल जीवन का ही अधिकार नहीं है बल्कि गरिमा में पूर्ण जीवन जीने का अधिकार है। और वो गरिमा में पूर्ण जीवन कैसे होगा, इसके लिए समय समय पे बहुत सारे जो अधिकार हैं वो Article 21 में जुड़ते रहे। इतनी सी बात आप लोगों को Article 21 से रिलेटेड ध्यान रखनी है और इसका विस्तार अलग-अलग एंगल से पूछा जाता है, वो मैं अभी आपको बताऊंगी आने वाली स्लाइड में। बेसिकली यहाँ तक गोपालन और मेनका गांधी वाद। अब Article 21 है, ये बेसिकली ना इसे हम ऐसे समझ सकते हैं, ये ना एक बॉक्स है, बढ़िया सा बॉक्स है जिसमें लिखा है गरिमा में पूर्ण, गरिमा में पूर्ण जीवन का अधिकार, ठीक है, ये लिख दिया गया है। अब इसमें अलग-अलग समय पे बहुत सारे केसेस आए, ठीक है, जो व्यक्ति के जीवन की गरिमा के अधिकार से रिलेटेड थे, ठीक है, और वो इसमें आते गए आते गए और Article 21 का बड़ा विस्तार हो गया, Article 21 का विस्तार हो गया। अब Article 21 से रिलेटेड मेंस में भी क्वेश्चन आता है तो आपको गोपालनवाद और मेनका गांधीवाद तो याद रखना ही है। इसके अलावा आप अगर जैसे ये है ना, ये जो जो भी पॉइंट्स आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहे हैं ये अलग अलग वादों में ऐड किए गए, तो आपको वहां पे हर वाद नहीं याद, भले ही मत याद रखना, रख लोगे तो ठीक है, लेकिन वो यूज नहीं हो पाएगा, लिखने का कम स्कोप होता है। आप मुद्दे लिखोगे कि वाद लिखोगे, है ना। तो ये सारे अलग अलग वादों में ऐड होते गए Article 21 में। क्या क्या ऐड हुआ देखो, मानवीय प्रतिष्ठा के साथ जीने का अधिकार हमें पता है, और ये याद रख लेना दोस्तों, कम से कम आप लोगों को 10 से 12 पॉइंट बिल्कुल याद होने चाहिए। आप लोगों से कोई पूछ दे Article 21 के बारे में या मेंस में आंसर राइटिंग आ जाए तो भी आपको ये यूज करने ही है। इसके अलावा अगर बातें बना के आओगे मेंस में तो नंबर नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो मानवीय प्रतिष्ठा के साथ जीवन जीने के अधिकार को Article 21 में शामिल किया गया। स्वच्छ पर्यावरण, प्रदूषण रहित जल और वायु में जीने का अधिकार और हानिकारक उद्योगों के विरुद्ध सुरक्षा। अब एक व्यक्ति है, ठीक है, अब यदि पर्यावरण स्वच्छ नहीं है, यही यदि प्रदूषण है, हानिकारक उद्योग है जो डायरेक्ट तौर पे मानव के जीवन को प्रभावित कर रहे हैं, और उन इन प्र, इस प्रकार की गतिविधियों से जो मानव है उसके जीवन के समक्ष संकट उत्पन्न हो गया है, ठीक है। और चूंकि Article 21 में क्या दिया गया है, गरिमा में पूर्ण मानव के जीवन का अधिकार दिया गया है, तो जीवन के अधिकार में स्वच्छ पर्यावरण, ठीक है, और प्रदूषण रहित जल, इस प्रकार के अधिकार होंगे तभी तो जीवन की गरिमा बढ़ेगी, और तभी वास्तव में जो जीवन का, नीचे लिख रही हूं, जो जीवन का अधिकार है उसकी रक्षा संभव हो पाएगी। एग्री हो कि नहीं हो? ठीक है, यदि हम कहें कि भाई उद्योग कैसे भी हानिकारक हो, आदमी लोगों को अस्थमा हो जाए, लोग जो है एक तरीके से अस्वस्थ हो जाएं, ठीक है, और इस तरीके की जब गतिविधियां होंगी तो मृत्यु दर अपने आप बढ़ेगी, तो Article 21 का उससे कोई लेना देना नहीं है। तो सोचो ये कैसे विस्तार हो पा रहा है, और इस विस्तार के पीछे एक बैकग्राउंड हो रहा है, वो भी मैं आप लोगों को अभी बता देती हूँ। देखो, दो प्रकार की प्रक्रियाएं होती हैं, पहली क्लास में भी बता चुकी हूँ। एक तो होती है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, एक तो होती है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया दोस्तों, जो बेसिकली हमारी न्यायिक समीक्षा का आधार है। दूसरी होती है दोस्तों विधि की उचित प्रक्रिया, ठीक है, जो बेसिकली यूएसए के जुडिशियल सिस्टम का बेस है। जो Article 21 में जो मेनका गांधी वाद आया, बेसिकली जब गोपालन वाद में तो कह दिया गया कि विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के आधार पे, यानी संविधान में लिखे जो प्रोविजंस हैं उनके आधार पे Article 21 का ये मतलब है जी। लेकिन जो मेनका गांधीवाद था उसने इस आयाम को बदल दिया, उसने विधि की उचित प्रक्रिया को समावेशित कर दिया गया। और विधि की उचित प्रक्रिया किस पे आधारित है दोस्तों, नीचे लिख रही हूं, ध्यान से देखिएगा, प्राकृतिक न्याय, प्राकृतिक न्याय की संकल्पना पे आधारित है। इसे ही बोला जाता है नेचुरल जस्टिस, नेचुरल जस्टिस की प्रक्रिया पे आधारित है। यानी कि जो न्यायपालिका है वो न्यायिक समीक्षा करते वक्त न केवल संविधान को आधार मानेगी बल्कि जो प्राकृतिक न्याय है उसको भी आधार मानेगी। और उसके बाद जब मेनका गांधी के वाद के बाद से जितने भी इसमें वाद आए उसमें जो प्राकृतिक न्याय का आधार था उसको भी अपना लिया गया, ठीक है। तो इस चीज को आप लोगों को ध्यान रखना है कि विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया से विधि की उचित प्रक्रिया की तरफ जो मुड़ाव हुआ उसमें Article 21 का बहुत बड़ा योगदान है और वो बेसिकली मेनका गांधीवाद के बाद हमें दिखता है। ये जो दिख रहा है ना, स्वच्छ पर्यावरण रहित जल एवं वायु, इस तरीके के जो अधिकार हैं वो संविधान के आधार पे यदि हम व्याख्यायित करते तो हम इतना उसे खुले तौर पे व्याख्यायित नहीं कर पाते। ये जो अधिकार ऐड किए गए हैं दोस्तों, इनको समझिए, ये प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों पे आधारित है, ठीक है। इतनी सी बात आपको समझनी है। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया और विधि की उचित प्रक्रिया मैं पहले भी बता चुकी हूँ और घबराना नहीं है नए बच्चे स्पेशली। मैं एक बार इसको इरेज कर लूँ दोस्तों। हम्म। नए बच्चे स्पेशली सुन लीजिए, जब हम न्यायपालिका पढ़ेंगे दो, दोस्तों एक एक कंसेप्ट को हम बिल्कुल बारीकी से समझते हुए चलेंगे, ठीक है। अभी बस आपको सुनना है कि चीजें याद रहें, ठीक है। आपको जीवन रक्षा का अधिकार है, आपको अपने जीवन की रक्षा का अधिकार है, निजता का अधिकार है, राइट टू प्राइवेसी दे दिया गया यहाँ पे। फोन टैपिंग का एक मामला आया था, ठीक है, फोन टैपिंग मामले में निजता का अधिकार दे दिया गया कि आप किसी का फोन टैप नहीं कर सकते, वो उस व्यक्ति की निजता के अधिकार का उल्लंघन होगा। देखिए किस किस तरीके के अधिकारों का समावेशन हो रहा है Article 21 में, जिससे हमारे जो जीवन के अधिकार था उसके अलग-अलग आयामों में वृद्धि हो रही है, ठीक है, वही चीज हम बता रहे हैं। तो निजता के अधिकार को शामिल किया गया, आश्रय के अधिकार को शामिल किया गया, हेल्थ, राइट टू हेल्थ दिया गया, स्वास्थ्य के अधिकार कि भाई आपको बेसिक जो हेल्थ फैसिलिटीज हैं उनका विकास करना पड़ेगा। ऐसी व्यवस्था ना हो कि लोग बीमारियों से मर जाएं, एक तरीके से यदि अफोर्ड ना ना कर पाए वो हेल्थ के खर्च को, तो वो बीमारियों से मर जाए। आप ऐसे नहीं छोड़ सकते हो नागरिकों को। संविधान में जीवन का अधिकार दिया गया है, तो ये राज्य का दायित्व है कि वो उनको बेसिक हेल्थ फैसिलिटीज प्रोवाइड कराए। तो स्वास्थ्य का अधिकार दिया गया। चौदह वर्ष से चौदह वर्ष की उम्र तक निःशुल्क शिक्षा का अधिकार, पहले इसमें बेसिकली मोहिनी जैनवाद था दोस्तों, मोहिनी नहीं याद रखना है आप लोगों को, फिर भी आप एक आध रख सकते हो। मोहिनी जैनवाद बेसिकली आया, इसमें बोला गया कि चौदह वर्ष की उम्र तक निःशुल्क शिक्षा का अधिकार दिया जाए, और जिसको क्या किया गया बाद में, अभी जस्ट हम नेक्स्ट पढ़ेंगे, Article 21 ए के तहत 86 अमेंडमेंट द्वारा इसमें शामिल कर दिया गया, ठीक है। निःशुल्क कानूनी सहायता का अधिकार, निःशुल्क कानूनी सहायता का अधिकार, यदि कोई व्यक्ति वकील करने में सक्षम नहीं है, ठीक है, तो वो अपना केस लड़ने में सक्षम नहीं है, तो उसे निःशुल्क कानूनी सहायता प्रदान की जाए, ये भी इसी में ऐड कर दिया गया। अकेले कारावास में बंद होने के विरुद्ध अधिकार, ठीक है, यदि कोई व्यक्ति चाहे कि भाई मैं अकेले कारावास में नहीं बंद होना चाहता, तो इसके विरुद्ध भी अधिकार दिए गए हैं। त्वरित सुनवाई का अधिकार दिया गया है, हथकड़ी नहीं लगाने के के विरुद्ध अधिकार दिया गया है। सम्मानपूर्ण जीवन का अधिकार है ना, तो हथकड़ी की विशिष्ट जो कठोर मामलों को छोड़ के आप सामान्य अपराधों के लिए हथकड़ी नहीं लगा सकते, और ये व्यक्ति का अधिकार है, ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखना। अमानवीय व्यवहार के विरुद्ध अधिकार, आप किसी व्यक्ति के साथ अमानवीय व्यवहार नहीं कर सकते। प्रत्येक व्यक्ति को नागरिक होने के नाते, मनुष्य होने के नाते कुछ बुनियादी अधिकार प्राप्त हैं, आप उनको छीन नहीं सकते, उसके साथ अमानवीय व्यवहार नहीं कर सकते। देर से फांसी के विरुद्ध अधिकार, इसका मतलब क्या है, यदि ये तय है कि भाई किसी व्यक्ति को फांसी की सजा होनी है और वो चार महीने बाद होनी है, तो वही है ना कि भाई होनी तो है ही, अब फाइनल हो चुका है, राष्ट्रपति जी से भी पिट आ चुकी है, तो फिर जो खारिज हो चुकी है जो भी उन्होंने याचिका दायर की थी, तो फांसी तो होनी है। तो इससे क्या है ना कि उसके विरुद्ध भी अधिकार दिया गया है, बस इतना आप लोग ध्यान रख लीजिए। इसका निहितार्थ क्या निकल जाएगा कि भाई इससे एक आदमी जो रहता है ना, घुटन में रहता है कि यार मतलब कैसे यार इसको मैं व्याख्यायित भी नहीं कर पा रही हूँ ढंग से, उसकी मनोदशा सोचिए। हालांकि अपराधी है, उस उसकी तरफ भी हमें इतनी सहानुभूति नहीं रखनी है, कोई बड़ा अपराध किया होगा तभी उसको फांसी की सजा मिल रही है, लेकिन उसके साथ भी मानवीयता बरती जा रही है कि भाई देनी है तो जल्दी दे दो, ठीक है। तो देर से फांसी के विरुद्ध अधिकार दिया गया, स्पेशल वाद आया था ये। विदेश यात्रा करने का जो है अधिकार, सतवंत सिंह मामला आया, उसमें विदेश यात्रा करने का अधिकार, बंधुआ मजदूरी के विरुद्ध अधिकार दिया गया दोस्तों, बंधुआ मजदूरी के विरुद्ध अधिकार, हिरासत में शोषण के विरुद्ध अधिकार की व्यवस्था की गई है, आपातकालीन चिकित्सा सुविधा के का जो अधिकार है वो मिलना चाहिए। सरकारी अस्पतालों में उचित समय पर इलाज, यानी कि जो हमारा स्वास्थ्य का अधिकार था वो भी अलग से कहा गया और अलग अलग फिर हेल्थ से रिलेटेड एंगल ऐड किए गए कि भाई सरकारी अस्पतालों में समय पे उचित इलाज का अधिकार होना चाहिए, आपातकालीन चिकित्सा सुविधा, राज्य से बाहर न जाने का अधिकार, इसे एक बार चेक कर लूंगी, उन्नीसवें को अभी रहने देना, और निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार, ये सारे अधिकार ऐड किए गए हैं। इसके अलावा बहुत लंबी लिस्ट है दोस्तों, आपको सब नहीं याद रखनी है। मेरे कहने से जो आपको इसमें इंपॉर्टेंट लगे, जैसे निजता का अधिकार है, स्वास्थ्य का अधिकार है, चौदह वर्ष तक निःशुल्क शिक्षा का अधिकार है, निःशुल्क कानूनी सहायता का अधिकार है, जीवन की रक्षा का अधिकार है, ठीक है, बंधुआ मजदूरी करने के जो आपको इजीली याद हो जाएंगे। ऐसे आप क्या करेंगे, ये आप लोगों का क्या है, मैं एक बार इसे इरेज कर लेती हूँ, फिर हम इक्कीसवें पे आते हैं, इक्कीसवें पॉइंट पे आते हैं। आपका, आप लोगों का होमवर्क है, आपको कम से कम 20 पॉइंट याद करने हैं, कौन कौन से अधिकारों को व्याख्यायित किया गया है Article 21 में। जब आप 20 करेंगे ना तो परीक्षा में आपको 10 या 12 इजीली याद रह जाएंगे, ठीक है, इसलिए। उसके बाद दोस्तों, कैदी के लिए जीवन की आवश्यकताओं का अधिकार, महिलाओं के साथ आदर सम्मानपूर्ण व्यवहार करने का अधिकार, सार्वजनिक फांसी के विरुद्ध अधिकार, यदि सार्वजनिक जगह पे किसी को फांसी दी जा रही है तो उसके विरुद्ध अधिकार दिया गया है। पहाड़ी क्षेत्रों में मार्ग का अधिकार दिया गया है, सूचना का अधिकार, सूचना का अधिकार इसमें शामिल किया गया, प्रतिष्ठा का अधिकार, दोष सिद्धि वाले न्यायालय आदेश से अपील का अधिकार। ये जो टफ टफ लग रहे हैं ना, इनको छोड़ दीजिएगा, ये ना तो याद होंगे और ना ही याद करने की जरूरत है। और वैसे आपको करने हैं, अपना ज्ञान बढ़ाना है तो आप बिल्कुल फ्री हैं, कोई रोकने वाला तो है नहीं। लेकिन मेरे कहने से बस पंद्रह बीस, पंद्रह मत, आप बीस पॉइंट भी याद कर लेंगे तो आपके लिए मोर देन इनफ है। और वो बीस भी जो इजी इजी पॉइंट हो वो आप याद कर लेना। पारिवारिक पेंशन का अधिकार, ठीक है, सामाजिक और आर्थिक, सामाजिक और आर्थिक न्याय एवं सशक्तिकरण का अधिकार, ठीक है, सामाजिक और आर्थिक न्याय का अधिकार है, सशक्तिकरण का, ठीक है, बार कैटर्स के विरुद्ध अधिकार, ये अलग अलग केस आए हैं दोस्तों, समझ रहे हो, इसमें लिख दिए गए हैं, ये अलग अलग केसेस आए हैं, सबको ध्यान नहीं रखना है। शयन का अधिकार, ठीक है भाई, सोने का अधिकार है, शोर प्रदूषण से मुक्ति का अधिकार है। अब रात में कोई कहे मैं तो बारह बजे फुल वॉल्यूम में डीजे बजाऊंगा, तो दूसरा व्यक्ति के जीवन के अधिकार का उल्लंघन हो रहा है। तो आप सोचो कितनी छोटी छोटी चीजों, वो मैंने बताया था ना एक बॉक्स है, उसमें बहुत सारी चीजों को ऐड कर दिया गया बेसिकली, ठीक है। तो शोर प्रदूषण से मुक्ति का अधिकार दिया गया, धारणीय विकास का, जो हमने एक पॉइंट पढ़ा था ना कि बेहतर पर्यावरण का अधिकार है, तो वहीं से जुड़ जाएगा कि भाई धारणीय विकास का अधिकार है, ठीक है। उसके बाद अवसर का अधिकार है, आपको अवसर का अधिकार दिया गया है। तो इतना आप लोगों को Article 21 में ध्यान रखना है। मैं रिवाइज करवाऊंगी एक बार फिर से, तो ये चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद ये 20 पॉइंट आप याद करेंगे, ये आप लोगों का होमवर्क है। उसके बाद दोस्तों आते हैं शिक्षा के अधिकार पे, ठीक है। मेरा मार्कर मेरा देखो, शिक्षा का अधिकार बेसिकली शुरुआती दौर में हमारे आर्टिकल्स में नहीं था, मौलिक अधिकारों में नहीं था, हम सबको पता है। उससे पहले आर्टिकल 45 में दोस्तों डीपीएसपी लेते ही आपको याद आ गया होगा, आर्टिकल 45 डीपीएसपी में ये व्यवस्था की गई थी कि राज्य प्रयास करेगा कि वो 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों की निशुल्क जो शिक्षा है उसकी व्यवस्था करे, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, जो 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को आर्टिकल 21 ए के तहत मौलिक अधिकार बना दिया गया। पहले इसे आर्टिकल 21 में जोड़ा गया, ठीक है। एक बार इसे इरेज कर लेती हूँ। हम्म। पहले इसे आर्टिकल 21 में जोड़ा गया। आर्टिकल 21 में मैंने बताया मोहिनी जैन का मामला आया था उसमें। उसके बाद इसे विधिक विधि द्वारा एक तरीके से परिवर्तित करके आर्टिकल 21 ए फुल फ्लेज्ड बना दिया गया। अब आर्टिकल 21 और 21 ए में क्या अंतर है? अब 21 में तो बहुत सारे अधिकार दिए गए, भाई स्वच्छ जल का भी अधिकार दिया गया है, हेल्थ का भी अधिकार दिया गया है, ठीक है, पर्यावरण का भी अधिकार दिया गया है। तो वो विस्तारित है आर्टिकल 21 में, लेकिन विधि द्वारा उनको बेस नहीं मिला है, एक आधार नहीं मिला है, ठीक है। तो आर्टिकल अलग से उसके लिए कानून पारित करने पड़ेंगे अगर उनको भी हमें अप्लाई करना है, जैसे हम आर्टिकल 21 ए को कर रहे हैं, ठीक है। तो आर्टिकल 21 ए के तहत जो मौलिक अधिकार बना दिया गया, क्या, 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा। अब पढ़ते हैं, आर्टिकल 21 ए में घोषणा की गई कि राज्य 6 से 14 वर्ष तक के जो बच्चे हैं उनकी उम्र के बच्चों को निशुल्क शिक्षा और अनिवार्य शिक्षा, दो चीजें, शिक्षा निशुल्क होगी और शिक्षा अनिवार्य होगी, अनिवार्य तौर पे उपलब्ध कराएगा और इसका निर्धारण राज्य करेगा। यह व्यवस्था केवल आवश्यक शिक्षा के एक मूल अधिकार के अंतर्गत है, न कि उच्च या व्यावसायिक शिक्षा के संदर्भ में। आवश्यक शिक्षा, भाई 6 से 14 वर्ष तक के बच्चे को जो शिक्षा मिलती है वो कोई व्यावसायिक शिक्षा तो होती नहीं है या उच्च शिक्षा तो होती नहीं है। तो बेसिकली जो बेसिक शिक्षा है, जो आवश्यक शिक्षा है, उसे ही क्या किया गया, मूल अधिकार के अंतर्गत शामिल किया गया है, ठीक है। इतना याद रहेगा और आप लोगों को, बहुत सारे लोगों को पता भी होगा। यह व्यवस्था दोस्तों छियासीवें संशोधन अधिनियम 2000 के अंतर्गत की गई। छियासीवें संशोधन द्वारा एक चीज तो यहाँ जोड़ दी गई कि भाई 21 ए के तहत हम क्या करेंगे, राइट टू एजुकेशन देंगे बच्चों को, 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को। और एक फिर डीपीएसपी में चेंज कर दिए गए, क्योंकि वहां के 6 से 14 को तो हम ले आए मौलिक अधिकारों में, वहां हमने कर दिया कि 6 वर्ष तक के बच्चों के कल्याण का कार्य राज्य देखेगा, ठीक है। तो ये छियासीवें संशोधन द्वारा ऐड किया गया।
मार्कर हम्म, भाग चार के अनुच्छेद 45 मैं बता चुकी हूँ, बच्चों के लिए निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था थी, तथापि निदेशक सिद्धांत होने के कारण यह न्यायालय द्वारा जरूरी नहीं ठहराया जा सकता था, क्योंकि निदेशक सिद्धांत है। और मैं बता चुकी हूँ कि जब मौलिक अधिकार का फर्स्ट चैप्टर भी बताया था, उस समय भी बताया था कि मौलिक अधिकार न्यायोचित हैं और डीपीएसपी गैर न्यायोचित हैं। इसको कैसे समझेंगे वहां जाके आप देख सकते हैं। मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है तो व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट या कोर्ट जा सकता है, डीपीएसपी के केस में व्यक्ति कोर्ट नहीं जा सकता है, ठीक है। तो इसलिए इसे उठा के हम Article 21 ए में शामिल हमने कर दिया। अब देखिए राज्य क्या करेगा। राज्य सभी बच्चों को 14 वर्ष तक की आयु पूरी करने तक निशुल्क, बता चुकी हूं, और अनिवार्य शिक्षा देने के लिए उपबंध का प्रयास करेगा। अनुच्छेद 51 ए के तहत जोड़ा गया, ये भी हमें पता है कि प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य होगा कि वह अपने 6 से 14 वर्ष तक के अपने बच्चों को शिक्षा प्रदान कराएगा। इसमें माँ अभिभावक भी शामिल हैं और जो पालन करता है वो लोग भी शामिल हैं। बेसिकली छियासीवां संशोधन अधिनियम बार बार आ रहा है, तो मेरी एक संविधान संशोधनों की सूची के ऊपर कक्षा है दोस्तों। एक घंटे में मैंने जितने भी इंपॉर्टेंट संविधान संशोधन है वो डिस्कस किए हैं, आप लोगों को बहुत हेल्पफुल होगा। और एक से लेके 104 तक जितने संविधान संशोधन हुए वो सब याद नहीं करने हैं, जितने हमारे परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है वो मैंने वहां पे अच्छे से डिस्कस किए, आप जाके देख सकते हैं। अब देखिए उन्नीस सौ तिरानवे में उच्चतम न्यायालय ने अनुच्छेद 21 के अंतर्गत स्वयं जीवन के अधिकार में प्राथमिक शिक्षा को मूल अधिकार के रूप में जोड़ा, बता चुकी हूँ। 21 में तो जोड़ दिया गया। भारत के किसी भी बच्चे को 14 वर्ष की आयु तक निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जाए, ये जोड़ दिया गया कि भाई Article 21 में जोड़ा पहले, ठीक है, कि भाई भारत के प्रत्येक जो 6 से 14 वर्ष तक के बच्चे हैं उनको निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा मिलनी चाहिए। क्यों मिलनी चाहिए, ये भी एक अलग एंगल है दोस्तों, क्योंकि जब भारत शिक्षित होगा, भारत के बच्चे शिक्षित होंगे, वही क्या जनसांख्यिकी लाभांश को बढ़ाएंगे और भारत की जो तरक्की है वो उन्हीं के कंधों पे है। और यदि हमारा यूथ, हमारे जो बच्चे वो निरक्षर होंगे, उनको पढ़ने का मौका नहीं मिलेगा, तो क्या भारत विकसित हो सकेगा? ठीक है, या जो भविष्य का भारत वास्तव में जितना विकास करने की क्षमता रख, रखता है उतनी क्षमता रख पाएगा नहीं? ठीक, एक तो ये इसलिए भी जरूरी है। दूसरा, ये व्यक्तिगत आधार पे भी जरूरी है। यदि व्यक्ति, यदि हम बच्चों को जो अनिवार्य शिक्षा है उससे ही वंचित कर देंगे तो जरा सोचिए हम उनको जीवन के अवसरों से वंचित कर रहे हैं एक तरीके से। तो इसीलिए Article 21 में जब व्याख्या की गई तो बोला गया कि Article 21 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था करता है। इतनी बात समझ में आई आप लोगों को। अब देखिए, मार्कर मार्कर ये रहा। अनुच्छेद 21 ए में के अनुसरण में संसद ने क्या किया फिर बा-, बाद में 2009 में बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार, राइट टू एजुकेशन, RTE बोला जाता है इसको, आर, ऊपर लिखती हूँ दोस्तों, R T E, right to education दे दिया अधिनियम 2009 अधिनियमित करके। इस अधिनियम के अंतर्गत यह व्यवस्था की कि 14 वर्ष तक की आयु के प्रत्येक बच्चे को संतोषजनक एवं समुचित गुणवत्ता वाली पूर्वकालिक प्रारंभिक शिक्षा, ठीक है, तथा ऐसे औपचारिक विद्यालय जिनमें अनिवार्य परिपाटियों एवं मानकों का पालन किया जाता हो में प्राप्त करने का अधिकार है। ठीक है, कि भाई समुचित एक तो संतोषजनक शिक्षा देंगे, क्वालिटी के साथ एक क्वांटिटी के साथ क्वालिटी का भी ध्यान रखेंगे, गुणवत्ता परक शिक्षा देंगे, ठीक है, जिससे प्रत्येक जो बच्चा है वो क्या कर सके, अपने जो जीवन की सुरक्षा है एक तरीके से वो भी हो सके, और जो गरिमामयपूर्ण जीवन जीने का अधिकार है, यदि आप किसी को शिक्षा से ही वंचित कर दोगे तो क्या वो गरिमामयपूर्ण जीवन जी पाएगा? ठीक है, तो उसके लिए भी ये व्यवस्था अनिवार्य थी। ठीक है, ठीक है, तो इतनी बात आप लोगों को बिल्कुल ध्यान रखनी है। अब हम इसको अच्छे से एक बार देख लेते हैं। एक बार मार्कर उठा लूं दोस्तों। और साथ ही मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी कि जिसने भी मेरी एमसीक्यू की क्लास नहीं देखी है दोस्तों, वो जाके एमसीक्यू की क्लास देखिए और उसके बाद एनालाइज कीजिए कि UPSC की जो विभिन्न परीक्षाएं हैं उसमें जो UPSC आयोजित कराती है क्या पैटर्न है पूछने का, और जब वो पैटर्न पकड़ में आ जाएगा ना, तभी आप अपनी तैयारी के लेवल को सही दिशा में लेके जाओगे। तो आप वो सीरीज देख सकते हैं, मैराथन सेशन होता है। अभी दो मैराथन में मैंने बेसिकली बताया है कि कैसे हमें क्वेश्चन को पकड़ना है, और एक एक क्वेश्चन मैंने सिर्फ, अ, एमसीक्यूज ही नहीं करवाए, बल्कि एक एक क्वेश्चन के साथ आप लोगों का रिविजन भी कराया है। ये हमारा एमसीक्यूज जो है ना जारी रहेगा, ठीक है, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। ये Article 22 दोस्तों, इसको जो है हम विशद रूप से कल करेंगे, ठीक है। अभी हमने Article 21 देखा और Article 21 ए देखा, क्योंकि कक्षा छोटी लेने के निर्देश हैं, ये भी रीजन है।
अभी मैं अगर Article 22 पढ़ाने लग गई डिटेल से तो हमारी कक्षा थोड़ी लंबी हो जाएगी, तो इस चीज का हमें ध्यान रखना है। तो Article 21 एक बार मैं फिर से रिवाइज करवा देती हूँ। जो मेरा पैटर्न है दोस्तों कि मैं केवल पढ़ाती नहीं हूँ बल्कि पढ़ाने के बाद आप लोगों को रिवाइज कर करा देती हूँ ताकि आपको कक्षा में ही बहुत सारी चीजें याद हो जाएं। तो Article 21 में आपको क्या ध्यान रखना है, जीवन का अधिकार, गोपालनवाद ध्यान रखना है, जिसमें यह कहा गया है कि विधि द्वारा ही जीवन के अधिकार को छीना जा सकता है, इतनी सी बात है Article 21 में। उसके बाद मेनका गांधीवाद आपको याद रखना है, जो याद रखना है वो रखना है, ठीक है। मेनका गांधीवाद में क्या बोल दिया गया, मैं बता चुकी हूँ कि भाई गरिमामय पूर्ण जीवन का अधिकार है, विधि द्वारा उचित प्रक्रिया को अपना लिया गया, जो प्राकृतिक न्याय था उसके आधार पर फिर आगे आगे व्याख्या कर दी गई। और बेसिकली इसमें लगभग यहाँ पे मैंने 35 पॉइंट्स दिए हैं और मैंने आप लोगों को होमवर्क मैं दे चुकी हूँ। जो शुरू से मेरी कक्षा सुन रहे हैं दोस्तों उनको पता है कि मैं होमवर्क दे चुकी हूँ। क्या करना है, इन इसमें से कम से कम 20 पॉइंट को आपको याद करना है बहुत अच्छे से, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लगे। अच्छा, मैं आप लोगों को ना, आप ऐसा कीजिए, आप पेन कॉपी से ना एक पेन से नोट कर लीजिए, बस इतना कर दीजिए, जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको, मानवीय प्रतिष्ठा के साथ जीने का अधिकार लगा दीजिए, दो सही है, स्वच्छ पर्यावरण आपको याद रहेगा, जीवन रक्षा का अधिकार याद रहेगा, निजता याद रहेगी। उसके बाद आप हेल्थ, हेल्थ का जिक्र जरूर कीजिएगा, सॉरी ये कहाँ गया, हम्म, स्वास्थ्य का अधिकार आपको ध्यान रखना है, चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा ध्यान रखनी है, निःशुल्क कानूनी जो सहायता का अधिकार ध्यान रखना है। उसके बाद त्वरित सुनवाई का अधिकार ध्यान रख सकते हो, ठीक है। तो हमारे हो गए दो, चार, छह, आठ यहाँ से हो गए, बारह और करने हैं। उसके बाद विदेश यात्रा करने का सतवंत सिंह मामला, ये काफी फेमस बात था दोस्तों। बंधुआ मजदूरी के विरुद्ध अधिकार आपको ध्यान रहेगा, हमारे दस पूरे हो गए। उसके बाद सरकारी अस्पतालों में समय पे उचित इलाज का अधिकार आप ध्यान रख सकते हैं, निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार आप ध्यान रख सकते हैं। अब आते आगे आते सूचना का अधिकार आपको ध्यान रखना है, प्रतिष्ठा का अधिकार ध्यान रखना है। उसके बाद महिलाओं के साथ आदर और सम्मानपूर्ण व्यवहार करने का अधिकार याद रखना है। अब कुछ बच्चे सब पूरा मत लिखने लग जाना, जो इसमें पॉइंट है ना कि भाई हमें बाईस पॉइंट याद रखना है, क्योंकि आप मेरे टेलीग्राम पे जाके इसको डाउनलोड तो कर लोगे पीडीएफ को, तो उसके बाद ये मेन मेन बस ये ध्यान रख लेना आपका, ठीक है, भला हो जाएगा, इतना ध्यान रखो, पूरा नहीं याद रखना है, ठीक है। बुद्धि का जो प्रयोग है दूसरे एरियाज पे भी करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका हो जाएगा शोर प्रदूषण से मुक्ति का अधिकार, धारणीय विकास का अधिकार, अवसर का अधिकार, ठीक है, सामाजिक और आर्थिक न्याय प्राप्त करने का अधिकार और शयन का अधिकार भी आप इसमें कर सकते हैं, और सार्वजनिक फांसी के विरुद्ध अधिकार। इतने पॉइंट्स आप एक बार रिपीट करके देख लेना अगर जल्दी हो गया हो तो, ये ये पॉइंट आप याद रख लेना, ठीक है।
शिक्षा का अधिकार देखा दोस्तों, मैंने ये बताया कि क्यों जरूरी है शिक्षा का अधिकार, कैसे कैसे एक तरीके से इसका प्रोसेस चला, कैसे सबसे पहले Article 21 में इसकी बात की गई और फिर Article 21 ए के तहत इसे कानूनी रूप से पारित पारित कर दिया गया। और आज भारत के प्रत्येक बच्चे को जो 6 से 14 वर्ष तक का है, प्राथमिक शिक्षा का अधिकार है, मौलिक अधिकार है, अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की गई है। ये हमारा जो राज्य है उसके कल्याणकारी स्वरूप को भी दर्शाता है, ठीक है। तो इतनी चीजें आपको ध्यान रखनी है। आज की कक्षा में हमने बेसिकली Article 21 और Article 21 ए, Article 21 और Article 21 ए को विस्तार से पढ़ा है दोस्तों, अच्छे से पढ़ा है, इतना ध्यान रखना है आपको, ठीक है। और यही कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो जब हम मेंस की कक्षा पढ़ेंगे ना तो एक एक क्वेश्चन क्वेश्चन फॉर्मेटिंग भी करवाऊंगी, तब मैं आप लोगों को अच्छे से इसको बताऊंगी। इसके साथ ही दोस्तों सबमिट होने जा रहा है 20 और 21 फरवरी को, जिसमें जो अपने अपने क्षेत्रों के विद्वान हैं आप लोगों से मुखातिब होंगे, उनको उनको सुनिए, एनरोल कराइए, रजिस्टर कराइए यहाँ पे। इसके अलावा दोस्तों यदि आपको मेरी पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ प्रोत्साहित कीजिए, लाइक शेयर और कमेंट कीजिए इस वीडियो को। जो भी Subscription है, आप प्लस Subscription लें या फिर आइकॉनिक Subscription लें तो LALITAYT कोड का यूज करें दोस्तों, आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा। मेरे मार्गदर्शन में आपको अपनी तैयारी करने का अवसर मिलेगा। और दोस्तों मुझे मेरे Telegram channel Lalita Unacademy underscore Lalita underscore Kumari पे जाके फॉलो करें, वहां से आप डेली पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। कोई डाउट है, कोई सुझाव देना है तो प्लीज आप वहां पे दीजिए। और इसके अलावा दोस्तों स्पेशल पे मेरी डेली पाँच बजे क्लास आती है, डेली पाँच बजे मेरी क्लास है दोस्तों स्पेशल पे, वहां पे जाके आप अपनी एनसीईआरटीज को बिल्कुल अवधारणात्मक तौर पे समझ सकते हैं दोस्तों, सुन सकते हैं और अपनी तैयारी को मेरे साथ आसान बना सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं कल की कक्षा में। थोड़ा टाइम कम था आज, इसलिए आज हमने एक आर्टिकल को अच्छे से देखा। मिलते हैं कल की कक्षा में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।